Exercise 4.1 NCERT class 10 first question है check whether the following are quadratic equation. अब इसके लिए हमें Quadratic Equation के बारे में पता होना चाहिए। अगर किसी इक्वेशन के अंदर x की सबसे बड़ी पावर वन हो तो वो लीनियर इक्वेशन होता है। अगर x की सबसे बड़ी पावर टू हो तो वो Quadratic Equation होता है। अगर x की सबसे बड़ी पावर थ्री हो तो वो क्यूबिक इक्वेशन होता है। अब यहाँ पे इसने Quadratic Equation क्या रखा है, तो इसका मतलब हमें देखना है कि किसके अंदर x की सबसे बड़ी पावर टू आएगी। जिसके भी अंदर x की सबसे बड़ी पावर टू होगी वही हमारे पास Quadratic Equation यानी द्विघात समीकरण हो जाएगा। हमें सभी पार्ट्स को बिल्कुल अच्छे से खोलकर देखना है, क्योंकि हो सकता है किसी के अंदर आ जाए कि x प्लस थ्री का क्यूब, फिर हम उसको जब लास्ट तक सोल्व करें तो उसके अंदर बड़ी से बड़ी पावर एक्स स्क्वायर आ जाए। तो हम सिर्फ इसको देखकर ये नहीं बता सकती कि ये क्यूबिक होगा या क्वाड्रेटिक होगा। हम उसको पूरा खोलकर बिल्कुल लास्ट तक सोल्व करेंगे, फिर उसके बाद देखेंगे कि उसके अंदर एक्स की पावर क्या है। फर्स्ट पार्ट है एक्स प्लस वन का whole square is equal to two x minus three. हम यहाँ पे ए प्लस बी का होल स्क्वायर ये वाली आइडेंटिटी यानी सर्वसमिका खोल देंगे। ये होती है हमारे पास A square plus B square plus two A B के बराबर। हम ए की जगह पे तो लेंगे एक्स और बी की जगह पे लेंगे वन। फिर उसके बाद ये बन जाएगा x square plus two x plus one. दूसरी तरफ हम टू की मल्टीप्लाई एक्स से कर देंगे टू एक्स हो जाएगा। टू की मल्टीप्लाई थ्री से कर देंगे माइनस सिक्स हो जाएगा। हम इसको इस तरफ ले आएंगे, ये इस तरफ प्लस का था दूसरी तरफ आकर माइनस का हो गया, ये माइनस का था दूसरी तरफ आकर प्लस का हो गया, प्लस का टू एक्स माइनस का टू एक्स कैंसिल आउट हो गया, सिक्स और वन सेवन। तो इस तरह से हमारे पास लास्ट में सॉल्यूशन बच गया एक्स स्क्वायर प्लस सेवन। अब हमें सेवन थ्री फोर फाइव कुछ नहीं देखना, हमें सिर्फ एक्स की पावर देखनी है। अगर एक्स की पावर हमारे पास बड़े से बड़ी पावर टू है तो ये Quadratic Equation यानी द्विघात समीकरण है। सेकंड पार्ट है x square minus two x is equal to minus two three minus x. इस माइनस टू की मल्टीप्लाई हम थ्री से करेंगे, ये माइनस का सिक्स हो जाएगा। माइनस टू की मल्टीप्लाई माइनस से करेंगे तो माइनस माइनस प्लस होकर ये टू एक्स आ जाएगा। हम इसको इस तरफ ले आएंगे और एक तरफ रख लेंगे जीरो। ये माइनस का सिक्स है, ये इस तरफ आकर प्लस का हो गया, ये टू एक्स इस तरफ आकर माइनस का हो गया। एक्स स्क्वायर ऐसे का ऐसा, माइनस टू एक्स में हम माइनस टू एक्स ऐड करेंगे, एक जैसे हमेशा ऐड हो जाते हैं, तो ये हमारे पास आ जाएगा माइनस फोर एक्स, निशान बड़े का आता है तो इसमें माइनस ही रह जाएगा। फिर ये सिक्स ऐसे का ऐसा आ जाएगा। इस तरह से ये हमारी इक्वेशन बन गई। अब हमें एक्स की पावर देखनी है तो यहाँ पे भी एक्स की पावर बड़ी से बड़ी दो है, तो ये हमारी Quadratic Equation यानी द्विघात समीकरण हो जाएगी। थर्ड पार्ट है x plus two x plus one is equal to x minus one x plus में टू। तो हम एक एक करके मल्टीप्लाई करेंगे। हम एक्स की मल्टीप्लाई एक्स से करेंगे, ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर। हम एक्स की मल्टीप्लाई वन से करेंगे, ये आ जाएगा हमारे पास एक्स। हम माइनस टू की मल्टीप्लाई एक्स से करेंगे तो ये बन जाएगा हमारे पास माइनस टू एक्स। हम माइनस टू की मल्टीप्लाई वन से करेंगे तो माइनस टू आ जाएगा। फिर उसके बाद हम x माइनस वन और x प्लस थ्री में भी बिल्कुल ऐसे ही करेंगे, ये आ जाएगा हमारे पास। हम इसको एक तरफ से दूसरी तरफ लेकर जाएंगे तो निशान बदल जाएंगे, ये माइनस का, ये भी माइनस का, ये प्लस का और ये भी प्लस का। अब हम इन सबको इस तरफ लेकर आएंगे तो सभी के निशान बदल जाएंगे, ये प्लस का एक्स स्क्वायर है, ये माइनस का एक्स स्क्वायर है। अब हम इन दोनों को सोल्व करेंगे। टू में से वन को माइनस किया तो ये आ गया वन, साथ में आ जाएगा एक्स और बड़े का निशान आता है तो ये आ जाएगा यहाँ पे माइनस का एक्स। अब हम इन दोनों को सोल्व करेंगे तो ये हमारे पास माइनस थ्री प्लस वन है। हम थ्री में से वन को डिवाइड करेंगे टू आ जाएगा, निशान बड़े का होता है।
यहाँ भी आ जाएगा हमारे पास माइनस का टू एक्स है, यहाँ प्लस में थ्री है तो यहाँ पे भी प्लस में थ्री हो जाएगा। एक्स स्क्वायर को काटने के बाद और बाकी हिस्सा सोल्व करने के बाद हमारे पास ये आ जाएगा। हम एक जैसे में एक जैसे को ऐड कर देंगे, माइनस टू एक्स है माइनस एक्स है, ये आ जाएगा माइनस का थ्री एक्स है। थ्री में से टू को माइनस किया, यहाँ आ गया हमारे पास प्लस का वन। अब हमें एक्स की पावर देखनी है, एक्स की पावर बड़ी से बड़ी वन है तो ये लीनियर है यानी रैखिक समीकरण है, क्वाड्रेटिक यानी कि द्विघात समीकरण नहीं है। फोर्थ पार्ट है x minus three two x plus one is equal to x x plus five. हम सभी के मल्टीप्लाई कर देंगे आपस में, एक्स की टू एक्स से की तो टू एक्स स्क्वायर बन गया, एक्स की वन से की तो एक्स बन गया, माइनस थ्री की टू एक्स से की तो माइनस का सिक्स एक्स बन गया, माइनस थ्री की वन से की तो माइनस का थ्री बन गया, इज इक्वल टू एक्स की एक्स से की तो एक्स स्क्वायर बन गया, एक्स की फाइव से की तो फाइव एक्स बन गया। हम इन दोनों को इस तरफ ले आएंगे, ये माइनस का हो जाएगा और ये भी माइनस का हो जाएगा। टू एक्स स्क्वायर में से हम एक्स स्क्वायर को माइनस करेंगे तो यहाँ आ जाएगा हमारे पास अकेला एक्स स्क्वायर। फिर उसके बाद है plus x minus six x और प्लस का फाइव एक्स, एक जैसों में एक जैसे ही ऐड या माइनस करने हैं। हम इसको एक बार अलग लिख लेते हैं, प्लस का एक्स है, माइनस का सिक्स एक्स है और माइनस का फाइव एक्स है। आप इसको अपने हिसाब से किसी भी तरह से सोल्व कर सकते हो। आप पहले माइनस वालों के अंदर माइनस वाले ऐड कर दीजिए, सिक्स और फाइव इलेवन हो जाएगा और निशान माइनस का ही रह जाएगा। फिर उसके अंदर प्लस वाले को सोल्व करके, जैसे यहाँ इलेवन में से हम वन को माइनस करेंगे तो टेन आ जाएगा, निशान बढ़ेगा यानी कि माइनस आ गया। या फिर दूसरा तरीका, पहले इन दोनों को सोल्व कीजिए, सिक्स एक्स में से एक्स को माइनस किया, यहाँ पे आ गया माइनस का फाइव एक्स है, फिर minus five x minus five x, एक जैसे हैं दोनों ऐड हो जाएंगे, ये बन जाएगा माइनस का टेन एक्स। आंसर दोनों के अंदर ही सेम आएगा। तो अब यहाँ पे हमारे पास हमारा आंसर आ गया माइनस टेन एक्स, इसको हम लिख देंगे। अब हम देखेंगे जिनके साथ एक्स नहीं है, तो ऐसा हमारे पास सिर्फ और सिर्फ थ्री है, ये हमारा माइनस थ्री ऐसे का ऐसा। हमें सिर्फ एक्स की पावर देखनी है तो एक्स स्क्वायर है इसके अंदर और इससे बड़ी पावर भी कोई नहीं है, तो ये हमारे पास Quadratic Equation यानी द्विघात समीकरण हो जाएगी। हम किसी वेरिएबल की पावर को डिग्री कहते हैं, तो यहाँ पे आपको लिखा हुआ मिलेगा कि जिसकी डिग्री टू हो वो हमारे पास Quadratic Equation है। ऐसे ही हिंदी में लिखा हुआ मिलेगा आपको घात। फिफ्थ पार्ट है two x minus one x minus three is equal to x plus five x minus one. हम इन सबके आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे। टू एक्स की मल्टीप्लाई एक्स से की तो आ गया two x square, two x की मल्टीप्लाई थ्री से की तो आ गया माइनस का सिक्स एक्स है, माइनस वन की मल्टीप्लाई एक्स से की तो माइनस का एक्स आ गया, ये इसका माइनस यहाँ पे लिखा हुआ है। फिर माइनस वन की मल्टीप्लाई माइनस थ्री से की तो यहाँ पे आ गया हमारे पास प्लस का three is equal to x की मल्टीप्लाई एक्स से होकर एक्स स्क्वायर, एक्स की मल्टीप्लाई वन से होकर माइनस एक्स, फाइव से होकर फाइव एक्स, फाइव की वन से होकर आ जाएगा माइनस का फाइव। हम इन सबको इस तरफ लेकर आएंगे तो निशान बदल जाएंगे, ये माइनस का, ये प्लस का, ये माइनस का, ये प्लस का। अब यहाँ पे टू एक्स स्क्वायर है, टू एक्स स्क्वायर में से हम एक्स स्क्वायर को माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा अकेला एक्स स्क्वायर। फिर उसके बाद minus six x minus x है, ये आ जाएगा इस तरफ माइनस सेवन एक्स है।
यहाँ पे हमारे पास फाइव एक्स में से हम एक्स को माइनस करेंगे तो माइनस का फोर एक्स आ जाएगा। सेवन और फोर ऐड होकर बना देंगे माइनस इलेवन एक्स। तो इस तरह से हमारे पास जो एक्स वाला पार्ट है वो हो जाएगा माइनस इलेवन एक्स। अब ये फाइव इस तरफ आकर प्लस का हो गया तो, तो फाइव और थ्री ऐड हो जाएंगे, एट आ जाएगा। अब हमें एक्स की पावर देखनी है तो यहाँ पे एक्स की पावर टू है, ये हमारे पास Quadratic Equation यानी द्विघात समीकरण है। सिक्स्थ पार्ट है x square plus three x plus one is equal to x minus two का होल स्क्वायर। हम इस आइडेंटिटी यानी सर्वसमिका को खोल देंगे। ये हमारे पास होती है a square plus b square minus two a b. A की जगह पे एक्स लेंगे और बी की जगह पे हम टू लेंगे, तो ये आगे खुल जाएगी x square minus four x plus का फोर। फिर उसके बाद हम इसको इस तरफ लेकर आएंगे, ये माइनस का हो जाएगा, ये प्लस का हो जाएगा और ये माइनस का हो जाएगा। एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल आउट हो जाएगा, फोर और थ्री हो जाएगा हमारे पास सेवन एक्स, माइनस फोर और प्लस का वन है तो ये आ जाएगा माइनस थ्री। अब एक्स की पावर वन है तो ये रैखिक यानी कि लीनियर है, Quadratic Equation यानी द्विघात समीकरण नहीं है। सेवंथ पार्ट है एक्स प्लस टू का whole cube is equal to two x square minus one. अब यहाँ पे हमारे पास क्यूब है, यानी कि आप सोचोगे कि इसमें तो एक्स की पावर क्यूब आएगी, जबकि हम इस क्वेश्चन को पूरा सोल्व करेंगे उसके बाद देखेंगे कि क्या आएगा। लास्ट तक हम कुछ नहीं बता सकते कि ये किस तरह टाइप की इक्वेशन है। तो अभी यहाँ पे हम पहले इसका क्यूब खोलेंगे। क्यूब की आइडेंटिटी हमारे पास होती है ए प्लस बी का whole cube is equal to a cube plus b cube plus three a square b plus three a b square. इसके अंदर सभी के सभी प्लस के आएंगे और जब यहाँ पे माइनस होगा तो उसमें जो बी वाला पार्ट है ना, ये वाला, ये माइनस का हो जाएगा और ये भी माइनस का हो जाएगा। मैंने आइडेंटिटी के लिए अलग से वीडियो बना रखा है, आप उसमें देख सकते हैं। अब हम जब इस आइडेंटिटी को खोलेंगे तो ये हमारे पास इस तरह से आ जाएगी। हम ए की जगह पे रख देंगे एक्स और बी की जगह पे रख देंगे टू। फिर उसके बाद हम टू एक्स के मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर से करेंगे तो ये आ जाएगा टू एक्स क्यूब। हम टू एक्स के मल्टीप्लाई वन से करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास माइनस का टू एक्स। जब हम इसको इस तरफ लेकर आएंगे माइनस का हो जाएगा और ये प्लस का हो जाएगा। हम टू एक्स क्यूब में से एक्स क्यूब को माइनस करेंगे तो यहाँ आ जाएगा हमारे पास माइनस एक्स क्यूब और कहीं पे भी एक्स क्यूब नहीं है तो ये ऐसे का ऐसे रह जाएगा। वैसे तो हमारा क्वेश्चन यही सॉल्व हो चुका है, लेकिन हमें बाकी का सारा सॉल्व करके दिखाना पड़ेगा क्योंकि हमारे पास एक्स की बड़े से बड़ी पावर क्यूब आ चुकी है, तो इसका मतलब ये क्यूबिक इक्वेशन यानी कि त्रिघात समीकरण है। फिर हम आगे देखेंगे तो थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स एक्स स्क्वायर हो जाएगा। ये टू का स्क्वायर फोर और फोर की थ्री से मल्टीप्लाई की तो यहाँ पे आ गया ट्वेल्व। फिर हम ट्वेल्व एक्स में इस टू एक्स को ऐड कर देंगे तो ये हो जाएगा फोर्टीन एक्स। टू की क्यूब यानी टू की मल्टीप्लाई थ्री टाइम्स तीन बार हो जाएगी तो दो दूनी चार, चार दूनी आठ, एट आ जाएगा हमारे पास। सबसे लास्ट में ये इक्वेशन आई है। अब इसके अंदर तो बड़ी से बड़ी पावर तीन है तो ये त्रिघात यानी कि क्यूबिक इक्वेशन है, क्वाड्रेटिक यानी द्विघात समीकरण नहीं है। एट्थ पार्ट है x square minus four x minus x plus one is equal to x minus two का होल क्यूब। यहाँ पे हम ए माइनस बी के होल क्यूब वाली आइडेंटिटी खोल देंगे। अब इसके अंदर और उसके अंदर फ़र्क क्या होता है, उसके अंदर सभी के सभी प्लस के होते हैं, जबकि इसके अंदर जो बी वाला पार्ट है ना वो माइनस का है, तो इसलिए b के कारण ही जो निशान है वो बदल जाएंगे। अब यहाँ b की क्यूब है तो ये माइनस का हो जाएगा, यहाँ पे भी हमारे पास b अकेला है तो ये भी माइनस का हो जाएगा। जैसे मैं आपसे पूछूं कि माइनस टू की पावर फोर है तो इसमें आंसर हमारा प्लस का आएगा या माइनस का। इन दोनों की मल्टीप्लाई प्लस हो गई, इन दोनों की मल्टीप्लाई प्लस हो गई, और प्लस से प्लस को मल्टीप्लाई किया तो आंसर भी प्लस में आएगा। तो जब किसी की पावर टू फोर सिक्स हो, एट आगे ऐसे ही चलता जाएगा, इवन यानी कि सम नंबर, तो उस टाइम पे हमेशा आंसर प्लस में आता है। जब किसी की पावर ओड नंबर यानी विषम संख्या हो, जैसे one three five seven nine eleven इस तरह से, तो उस टाइम पे आंसर माइनस का आता है। अगर ये माइनस का है तो, अगर ये प्लस का है तो प्लस का ही आएगा। बिल्कुल वैसी ही सिचुएशन यहाँ पे है, ये हमारी आइडेंटिटी हो जाएगी। अब हम इस आइडेंटिटी के अंदर ए की जगह पे एक्स रख देंगे और बी की जगह पे टू रख देंगे। यहाँ बी की जगह पे आपको माइनस टू रखने की जरूरत नहीं, आप सिंपल टू रख दीजिए क्योंकि माइनस का निशान यहाँ पहले ही आइडेंटिटी के अंदर आ चुका है। फिर जब हम इसको आगे सोल्व करेंगे ना तो इस तरफ ये तो हमारे पास ऐसे का ऐसा है ही, इसके आइडेंटिटी के अंदर हमने जब सारी चीज़ें रख दी तो ये आ जाएगा हमारे पास। जब हम इसको इस तरफ लेकर आएंगे ये माइनस का, ये प्लस का, ये माइनस का, ये भी माइनस का और ये प्लस का। एक्स क्यूब से एक्स क्यूब कैंसिल आउट हो गया। सिक्स एक्स स्क्वेयर में से हमने फोर एक्स स्क्वेयर को माइनस किया तो ये आ गया हमारे पास टू एक्स स्क्वेयर। फिर उसके बाद यहाँ माइनस का एक्स है, ये वाला माइनस इसी के लिए, ये मत सोचना कि ये प्लस का है। माइनस एक्स और माइनस ट्वेल्व एक्स हो जाएगा माइनस थर्टीन एक्स, एट और वन हो जाएगा हमारे पास नाइन, और ऐसा कुछ नहीं है जो सोल्व हो सके। हमारे पास x की पावर टू आ गई बड़ी से बड़ी, बाकी चाहे कुछ भी हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये हमारे पास Quadratic Equation यानी द्विघात समीकरण हो जाएगी। सेकंड क्वेश्चन है represent the following situation in the form of quadratic equation. हम इनको सिर्फ Quadratic Equation के अंदर बदलेंगे, हमें इनका आंसर नहीं निकालना, सिर्फ इनको Quadratic Equation के अंदर बदल कर इनको सोल्व करना है। फर्स्ट पार्ट है the area of a rectangle plot is a five twenty eight metre square. Rectangle plot है कोई हमारे पास इस तरह से, तो उसका एरिया दे रखा है। The length of the plot in metre is one more than twice its breadth. We need to find the length and the breadth of the plot. हम जो हमें निकालना होता है ना उसको हम एक्स या वाई कुछ मान लेते हैं। हमारे पास ये रेक्टेंगल का एक एरिया है। अब वो कह रहा है कि जिससे वो ट्वाइस थ्राइस या फिर उसका हाफ ऐसा कुछ टू टाइम्स लिख रखा होगा ना, हम उसी को एक्स मानते हैं। इसने ब्रेड्थ का कह रखा है तो हम ब्रेड्थ को एक्स मान लेंगे। अब इसकी जो लेंथ है ना वो क्या है, one more than twice its breadth, यानी पहले तो ब्रेड्थ का ट्वाइस होगा और फिर उसके अंदर वन ऐड होगा, मोर देन है ना तो ऐड हो जाएगा, लेस देन होता तो माइनस हो जाता। तो ये आ जाएगी हमारे पास लेंथ। अब हमें पता है एरिया क्या होता है, लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेड्थ, तो हम लिख देंगे लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेड्थ। एरिया है कितना, फाइव ट्वेंटी एट है, तो ये हमारे पास फाइव ट्वेंटी एट के इक्वल आ जाएगा। अब हम लेंथ की जगह पे रख देंगे टू एक्स प्लस वन, हम ब्रेड्थ की जगह पे रख देंगे x is equal to five twenty eight आ जाएगा।
टू एक्स की मल्टीप्लाई एक्स से हुई, ये बन गया टू एक्स स्क्वेयर। वन की मल्टीप्लाई एक्स से हुई, बीच में प्लस का निशान है तो प्लस आ जाएगा, is equal to five twenty eight. ये हमारी इक्वेशन बन गई क्वाड्रेटिक, क्योंकि इसके अंदर एक्स की बड़ी से बड़ी पावर टू है। अब हम इस चैप्टर में जितने भी क्वेश्चन करेंगे लगभग सभी के अंदर Quadratic Equation बनेगी, सभी के अंदर एक्स की पावर टू आएगी, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। सेकेंड पार्ट है the product of two consecutive positive integer is three zero six, we need to find the integer. अब यहाँ पे भी हमें इक्वेशन बनानी पड़ेगी। कंजेक्टिव का मतलब होता है लगातार, क्रमशः जिसको हम हिंदी में कहते हैं। अगर हमारे पास एक नंबर ट्वेल्व है तो दूसरा थर्टीन हो जाएगा, एक नंबर फिफ्टी है तो दूसरा फिफ्टी वन हो जाएगा, इसे कहते हैं हम कंजेक्टिव। अब हमें कह रखा है कि प्रोडक्ट थ्री ज़ीरो सिक्स के बराबर है और हमें ये नहीं पता कि नंबर क्या है, तो जो हमें नहीं पता होता उसको हम एक्स मान लेते हैं। हमारे पास एक नंबर एक्स है तो सीधी सी बात है दूसरा इससे अगला होगा, यानी कि एक्स प्लस वन। जैसे एक नंबर अगर नाइनटीन है तो उससे अगला नंबर उसके अंदर वन ऐड होकर आएगा ट्वेंटी। तो बिल्कुल सेम सिचुएशन यहाँ पे है। अब इसने प्रोडक्ट कह रहा है यानी मल्टीप्लाई, इन दोनों का प्रोडक्ट हमारे पास किसके इक्वल है, थ्री जीरो सिक्स के। एक्स की मल्टीप्लाई एक्स से की एक्स स्क्वायर, इसकी मल्टीप्लाई वन से की तो प्लस का एक्स, बीच में प्लस का निशान है तो प्लस आ जाएगा, is equal to three zero six. आप चाहो तो आप इसको इस तरफ लाकर माइनस का भी बना सकते हो। ये हमारी इक्वेशन आ गई। थर्ड पार्ट है Rohan's mother is twenty six year older than him, the product of their age is three year from now will be three sixty. We would like to find Rohan's present age. जब भी आपको एज से रिलेटेड क्वेश्चन निकालना हो तो आप हमेशा प्रेजेंट एज को मानिएगा। तो मान लेते हैं हम रोहन की जो प्रेजेंट एज, फिलहाल की एज है वो है एक्स। अब उसकी मम्मी उससे छब्बीस साल बड़ी है, तो मान लीजिए कोई बच्चा है वो दस साल का है, अगर उसकी मम्मी की उम्र उससे पच्चीस साल ज़्यादा है तो हम दस के अंदर पच्चीस को ऐड कर देंगे, ये आ जाएगा हमारे पास थर्टी फाइव। बिल्कुल ऐसे ही यहाँ पे है, अगर उस बच्चे की एज एक्स है तो उसकी मम्मी की एक्स प्लस ट्वेंटी सिक्स हो जाएगी। फिर वो आगे कह रहा है the product of their age, इन दोनों की एज का प्रोडक्ट अभी नहीं है, ये कब की बात हो रही है, थ्री ईयर फ्रॉम नाउ, अब से तीन साल बाद की बात हो रही है। ये तो हमारे पास प्रेजेंट एज है, हम इसकी मल्टीप्लाई नहीं करेंगे, हम तीन साल बाद की एज निकालेंगे। अभी अगर किसी की एज एक्स है तो तीन साल बाद उसकी एज क्या हो जाएगी, इसके अंदर ऐड हो जाएगा थ्री। अब ये तो है नहीं कि सिर्फ रोहन ही तीन साल बड़ा होगा, उसकी मम्मी भी तो तीन साल बड़ी हो जाएगी ना। तीन साल बाद रोहन की मम्मी की एज हो जाएगी x plus twenty nine, three twenty six में ऐड हो जाएगा। अब इन दोनों का प्रोडक्ट थ्री सिक्सटी के इक्वल है। तो अब तीन साल बाद रोहन की एज है एक्स प्लस थ्री, रोहन की मम्मी की एज है एक्स प्लस ट्वेंटी नाइन, दोनों का प्रोडक्ट है थ्री सिक्सटी के इक्वल। हम इक्वेशन बना देंगे, एक्स की मल्टीप्लाई एक्स से कर देंगे, ये आ जाएगा हमारे पास एक्स स्क्वायर। हम एक्स की मल्टीप्लाई ट्वेंटी नाइन से कर देंगे, ये आ जाएगा ट्वेंटी नाइन एक्स। थ्री की मल्टीप्लाई एक्स से होकर आ जाएगा थ्री एक्स, थ्री की मल्टीप्लाई ट्वेंटी नाइन से होकर आ जाएगा eighty seven is equal to three sixty. जब ये थ्री सिक्सटी इस तरफ आएगा तो ये माइनस का हो जाएगा। एक्स स्क्वायर ऐसे का ऐसा, क्योंकि बाकी कहीं पे एक्स स्क्वायर है ही नहीं। हम ट्वेंटी नाइन में थ्री को ऐड करेंगे तो ये आ जाएगा प्लस थर्टी टू एक्स। हम थ्री सिक्सटी में से एट्टी सेवन को माइनस कर देंगे क्योंकि ये प्लस का है और ये माइनस का। थ्री सिक्सटी में से एट्टी सेवन को माइनस करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा minus three seventy three is equal to zero. ये हमारी इक्वेशन आ गई। फोर्थ पार्ट है train travel distance of four eighty kilometre at a uniform speed. If the speed had been eight kilometre per hour less Then it would have taken 3 hour more to cover the same distance. We need to find the speed of the train. अब हमें स्पीड निकालनी है तो हम स्पीड को x मान लेते हैं। हमारे पास एक फार्मूला होता है, speed is equal to distance upon time. अब स्पीड को हमने x मान लिया, x is equal to distance हमारे पास है 480 किलोमीटर अपॉन में टाइम हमें नहीं पता हमारे पास कितना, तो हम इसको वैसे ही टी रख लेते हैं। ये टी इस तरफ आकर मल्टीप्लाई में हो जाएगा टी एक्स। फिर उसके बाद हम सेकंड इक्वेशन इसको एक बार साइड में रख लेते हैं, T X is equal to four eighty. अब वो कह रहा है कि अगर हमारी जो स्पीड है वो 8 किलोमीटर पर आवर कम हो जाती है, जब कम होती है लेस होती है तो हम माइनस कर देते हैं, यानी स्पीड पहले एक्स थी, हमने उसमें से 8 किलोमीटर पर आवर माइनस कर दिया, यानी x minus eight is equal to distance हमारे पास वही है 480 अपॉन में टाइम। यहाँ टाइम जो है ना वो लगेगा 3 आवर मोर, यानी कि ज़्यादा। सीधी सी बात है, जब किसी की स्पीड कम होगी तो टाइम बढ़ जाएगा, यानी कि टी प्लस में 3। अभी जो टी प्लस थ्री है ना ये इस तरफ आकर मल्टीप्लाई में हो जाएगा यहाँ पे। अब इन दोनों को हम आगे सोल्व करेंगे तो स्पीड को इसने ऐसे ही लिख रखा है, एक्स नहीं माना है। अब ऐसा अगर लिख रखा है तो समझ जाइएगा कि वो स्पीड ही है, यानी हमारा एक्स है, हम इसको लास्ट में कन्वर्ट कर देंगे। एस की टी से मल्टीप्लाई की एस टी आ गया, एस की 3 से मल्टीप्लाई की थ्री एस आ गया, 8 की टी से मल्टीप्लाई की माइनस एट टी आ गया, 8 की 3 से मल्टीप्लाई की माइनस ट्वेंटी फोर आ गया is equal to forty eight. फिर उसके बाद जो एक जैसा है ना वो प्लस या माइनस हो जाएगा। हमने अभी भी सोल्व किया था कि X T is equal to four eighty. अब यहाँ पे एक्स की जगह पे हम एस मान लेते हैं, S T is equal to four eighty. Speed को ही हमने एक्स मान रखा है तो हम एस टी की जगह पे लिख सकते हैं यहाँ पे 480 हमने लिख दिया। ये 480 इस तरफ आकर माइनस का हो गया, तो एक प्लस का था एक माइनस का, दोनों के दोनों एक दूसरे से कैंसिल आउट हो गए। ये आगे हमारे पास बच गया three S minus eight T minus twenty four is equal to zero. ये कहाँ से आया वो भी मैं आपको बता देती हूँ। हमें पूरा ही आंसर एक्स या फिर एस में चाहिए है तो हम टी को भी बदल देंगे। हमें पता है कि speed is equal to distance upon में टाइम होता है, तो हमारे पास स्पीड का मतलब क्या है एस, डिस्टेंस कितनी है 480 अपॉन में टी, टी की वैल्यू निकाल लेंगे, ये एस इस तरफ आकर डिवाइड में हो जाएगा, यानी हम टी की जगह पे लिख सकते हैं 480 अपॉन में एस। तो जहाँ पे भी टी है आप वहाँ पे 480 अपॉन एस यानी 480 बटे में एस रख दीजिए। यहाँ पे हमारे पास माइनस एट टी है, माइनस एट एस ए का ऐसा, टी की वैल्यू हमने अभी भी निकाली है 480 अपॉन में एस यानी कि एक्स। अब 480 की मल्टीप्लाई हम 8 से करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास 3840 अपॉन में एस। यहाँ पे था थ्री एस, जब हम इसको सोल्व करेंगे तो three S minus three eight four zero upon में S minus twenty four is equal to zero. हम लेंगे एलसीएम तो नीचे आ जाएगा हमारे पास एस। हम एस को 1 से डिवाइड करेंगे, 5 नहीं है ये एस है, 1 से डिवाइड करेंगे तो एस आ जाएगा। थ्री एस की एस से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बन जाएगा हमारे पास थ्री एस स्क्वेयर माइनस, हम एस की एस से डिवाइड करेंगे 1 आ जाएगा, 1 की मल्टीप्लाई 3840 से करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा एस का ऐसा 3840।
फिर एस की को डिवाइड करेंगे हम वन से, तो एस आ गया। अब एस की मल्टीप्लाई हम ट्वेंटी फोर से करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास माइनस ट्वेंटी फोर एस। ये आ गई हमारी इक्वेशन। हम इसको आगे और छोटा बना सकते हैं, हम तीनों में से थ्री कॉमन ले लेंगे। थ्री कॉमन लिया तो वो थ्री दूसरी तरफ जाकर डिवाइड में हो जाएगा, जीरो के डिवाइड में कुछ भी हो जीरो ही हो जाता है। S square minus eight x minus one two eight zero, ये हमारी इक्वेशन आ गई। आप यहाँ पे एस की जगह एक्स भी लिख सकते हो, ये आ जाएगा हमारे पास x square minus eight x minus one two eight zero. बात वही, आपको कंफ्यूज नहीं होना है। Thank you very much.